हमीरपुर जिला के प्रसिद्ध समाजसेवी व एन सी पी himachal के अध्यक्ष रविंद्र सिंह डोगरा द्वारा विगत सात वर्षों से himachal के भूतपूर्व सैनिकों, शहीद परिवारों व उनके आश्रितों को उनका हक दिलवाने का काम निस्वार्थ किया जा रहा है। रविंद्र सिंह डोगरा ऐसे हर काम को निःशुल्क करते हैं और लोगों को उनका हक दिलाते हैं। डोगरा ने इस काम में himachal के अनेक सैनिकों व उनके परिवारों को बिना आर्मी ट्रिब्यूनल कोर्ट में जाए इंसाफ दिलवाया और लगभग करोड़ रुपयों तक के बकाया राशि तथा पेंशन आश्रित परिवारों को दिलवा चुके हैं। उन्होंने बताया कि बमसन की ऊहल पंचायत के भूतपूर्व हवलदार जसवंत सिंह की मृत्यु के पश्चात उनकी पेंशन विगत तीन वर्षों से उनकी पत्नी को नहीं मिल रही थी। इसके बाद पेंशन विभाग ने भूतपूर्व सैनिक की विधवा को तीन साल की बकाया राशि का भुगतान कर दिया और इसी साल उनकी पेंशन भी बहाल कर दी। इस विषय पर विधवा निर्जला देवी ने सोमवार को रविंद्र सिंह डोगरा को कार्यालय जाकर उनका धन्यवाद किया।
Himachal Pradesh के भूतपूर्व सैनिकों की समस्याएं या उनके परिवार की जो भी समस्याएं होती हैं या किसी शहीद परिवार की कोई समस्या जब हमारे पास आती है तो हम उन बातों को प्रमुखता से जल, थल और वायु सेना के मुख्यालयों में रखते हैं और संबंधित अधिकारियों से वार्तालाप करके उनकी समस्याओं का निजात करवाते हैं। ऐसी ही एक समस्या का हमने फिर निवारण किया है और हमें बड़ी खुशी है कि एक भूतपूर्व सिपाही श्री जसवंत सिंह जी, जिनकी पेंशन उनकी विधवा श्रीमती निर्जला देवी जी को विगत तीन साढ़े तीन सालों से नहीं मिल रही थी, हमारे प्रयासों से फौज ने उनकी पेंशन बहाल कर दी है और पिछला तीन साल का बकाया भी उनको दे दिया है। हम सभी himachal वासियों से ये कहना चाहते हैं कि इन सब कार्यों के लिए हम किसी तरीके का कोई मानदेय, कोई चाय पानी किसी भी फौजी परिवार से नहीं लेते हैं या किसी अन्य व्यक्ति से किसी भी तरीके का कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। तो हमारी ऐसी जितनी भी सेवाएं हैं उसका लाभ आप उठा सकते हैं।
divyahimachaltv के लिए हमीरपुर से मंगलेश कुमार की रिपोर्ट।